ये घटना घटी साल 2016 में जब एक बंदा अपने लैप्टोप में एक्स्प्लोजिव्ज लेके सुमाली के कैरो प्लेन में चड़ गया उसका इरादा था कि वो पूरे प्लेन को उड़ा देगा प्लेन के उड़ने के 15 मिनिट बाद लैप्टोप फटा लेकिन उसके बाद जो हुआ वो आप लोगों को बहुत तसल्ली देगा जैसे ही लैप्टोप फटा वो बंदा जहां पर बैठा था सिर्फ उस जगा पर प्लेन में खोल हो गया और वहां पर हवा के दबाव की वज़े से सिर्फ वो एक बंदा प्लेन से बाहर खिच गया नीचे गिरा और उसकी मोत हो गया भागी पूरे प्लेन को एमरजंसी लैंड करवा लिया गया गाइस वो कहते हैं ना बुरे काम का बुरा नतीजा दिखावा करने में हम भारतियों का कोई सानी नहीं है मैं ऐसा क्यूं कह रहा हूँ जरा ध्यान से सुनेगा सबसे पहला शीशे के सामने आईफोन से सेल्फी लेना ताकि लोगों को ये पता लग सके कि हमारे पास आईफोन है दूसरा फादस डे और मदस डे पर अपने माता पिता की तस्वीर हम लोग इस तरह से डालते हैं जैसे माता पिता की सबसे आग्याकरी संतान हमी है थीसरा हमारे पास महेंगे होटल में खाने के लिए पैसे होते हैं लेकिन सबजी वाले को 20 रुपे देने से भी हम लोग कतराते हैं और इसके लिए उनसे हम लोग बारगेनिंग करते हैं और चोथा और सबसे महत्वपूर्ण कारण एक दिन की शादी के लिए हम लोग जिन्दगी भर की कमाई शादियों में लगा देते हैं आप इससे कितना इत्फाक रखते हैं कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब और लाइक मिलत अगली वीडियो में